जो रूट या विराट कोहली, कौन है टेस्ट क्रिकेट का बेहतर बल्लेबाज या कौन है टेस्ट क्रिकेट का बादशाह? ये चर्चा फैब फोर पर नहीं बल्कि अब ये जो रूट और विराट कोहली पर आ चुकी है। पिछले चार पांच सालों में जो रूट ने टेस्ट क्रिकेट में कमाल कर दिया है और शतकों के मामले में एक्टिव प्लेयर्स की लिस्ट में सबसे ऊपर आ गए हैं। एक्टिव प्लेयर्स यानी वो खिलाड़ी जो अभी टेस्ट क्रिकेट खेल रहे हैं। जो रूट के नाम टेस्ट क्रिकेट में चौंतीस शतक दर्ज हैं, वहीं विराट के नाम टेस्ट में उनतीस शतक दर्ज हैं। लेकिन 2019 तक ये आंकड़े काफी बदले थे और उस वक्त जो रूट इस फहरिस्त से काफी दूर भी थे। 2019 तक जो रूट के नाम सिर्फ 15 शतक दर्ज थे, लेकिन उसके बाद 19 से लेकर 2024 यानी अभी तक जो रूट ने कुल 19 सेंचुरीज जड़ डाली और एक्टिव प्लेयर्स की लिस्ट में सबसे ज्यादा शतक जड़ने वाले बल्लेबाज बन गए। जबकि दूसरी ओर विराट कोहली इस दौरान अपनी फॉर्म को लेकर काफी जूझे। तीन साल विराट के बिल्कुल खामोश रहे, बल्ले से रन निकल ही नहीं रहे थे। उन्होंने वापसी की लेकिन काफी वक्त बाद वापसी की। विराट ने साल 2019 से लेकर अभी तक यानी सितंबर 2024 तक सिर्फ चार सेंचुरियां लगाई हैं। बीच में विराट के तीन साल बिल्कुल खामोश रहे, बल्ले से बिल्कुल भी रन नहीं आए। तो पिछले चार साल जो रूट का विराट से आगे निकलने का सबसे मुख्य कारण तो विराट कोहली का फॉर्म में ना होना और जो रूट का शानदार लय में लगातार होना है। इस दौरान विराट कोहली ने ज्यादा टेस्ट मैचेस भी नहीं खेले हैं और दूसरी ओर जो रूट ने सिर्फ इसी एक फॉर्मेट के ऊपर अपना पूरा ध्यान केंद्रित किया है। 2019 से इंग्लैंड ने उनहत्तर टेस्ट खेले, इनमें रूट ने अड़सठ टेस्ट मैचेस खेले हैं। एक मैच जो वो मिस किया है उन्होंने, वो इंजरी के चलते वो मैच नहीं खेल सके। वहीं 2019 से भारत ने सैंतालीस टेस्ट मैचेस खेले हैं, विराट ने इनमें से सैंतीस में हिस्सा लिया। यानी एक बड़ा कारण नंबर ऑफ मैचेस भी हैं जिसमें विराट काफी पीछे हैं और दूसरा विराट लगातार तीनों फॉर्मेट पर फोकस करते हैं जबकि जो रूट का सारा ध्यान एक ही फॉर्मेट पर केंद्रित होता है। अब एक और बड़ा कारण कि इंग्लैंड साल में बाकी टीमों के मुकाबले अमूमन ज्यादा टेस्ट मैचेस खेलता है। 2019 से लेकर अभी तक इंग्लैंड ने कुल सड़सठ टेस्ट मैचेस खेले हैं। इसके बाद ऑस्ट्रेलिया है जिसने उनचास और फिर नंबर तीन पर भारत आता है जिसने 2019 से लेकर अभी तक सैंतालीस टेस्ट मैचेस खेले हैं। यानी यहां पर भी डिफरेंस काफी क्लियर है। यानी इस हिसाब से रूट ने विराट से ज्यादा टेस्ट मैचेस खेले हैं, यानी उनके पास रनों का अंबार लगाने का मौका भी विराट से ज्यादा रहा है। अब आते हैं उस मुद्दे पर जिसको लेकर एक अलग ही बवाल मचा हुआ है कि क्या इंग्लैंड की पिचेस ने जो रूट की मदद की है। जब से इंग्लैंड ने बैज़बॉल क्रिकेट खेलना शुरू किया है तब से इंग्लैंड की पिचेस भी थोड़ी बल्लेबाजी के अनुकूल हुई हैं और तेज बल्लेबाजी करने के लिए यानी बैज़बॉल खेलने के लिए इंग्लैंड ने पिचेस भी वैसी ही बनवाई। तो शायद यही कारण है कि यह मामला भी इतना गर्म है जिसमें कहा जा रहा है कि इंग्लैंड के फ्लैट पिचेस ने भी जो रूट की काफी मदद की है। बैज़बॉल की शुरुआत 2022 से हुई, तब से लेकर अब तक इंग्लैंड ने अपने घर में 18 टेस्ट मैचेस खेले हैं। तब से लेकर अब तक जो रूट ने उन टेस्ट मैचों में सात शतक घर पर जड़ डाले हैं। ये आंकड़े 2022 से लेकर अब तक के हैं और 2022 में तब से हैं जब बैज़बॉल की शुरुआत हुई थी, यानी ये आंकड़े मई 2022 से हैं, क्योंकि तभी ब्रेंडन मैकलम इंग्लैंड के टेस्ट के कोच बने थे। तो ये थी वो पूरी कंपैरिजन आंकड़ों के साथ जो विराट कोहली और जो रूट के आंकड़े दर्शाती है और बताती है कि कैसे पिछले कुछ सालों में जो रूट टेस्ट क्रिकेट में विराट कोहली से आगे निकल गए हैं। अब आप अपनी राय हमें आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और स्पोर्ट्स जुड़ी ऐसे ही तमाम वीडियोस और एनालिसिस को देखने के लिए सब्सक्राइब करिएगा हमारे चैनल SportsLive ABPLIVE को।